Hello guys, welcome back to my channel Code Eater. Code Eater channel में आप सबका स्वागत है और आज हम लोग बात करने जा रहे हैं enumerate in python. तो आइए शुरू करते हैं और समझते हैं क्या होता है इन्यूमरेट। तो इसके पिछले वीडियो में हमने देखा था कि किस तरह से रेंज का हम लोग यूज़ करते हैं, रेंज ऑब्जेक्ट का हम लोग यूज़ करते हैं, राइट। अब हम लोग देखेंगे कि इन्यूमरेट का क्या यूज़ होता है। अब इन्यूमरेट भी हम लोग का एक तरह से यहाँ पे ही यूज़ होता है, फॉर लूप के साथ ही हमारा यूज़ होता है और इसका यूज़ भी काफ़ी बढ़िया है। आप देखिएगा, मैं यहाँ पे अब क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे कोई भी इटरेबल यहाँ पे पास कर सकता हूँ। मतलब अभी तक हम लोग क्या कर रहे थे, इटरेबल यहाँ पे लिखते थे, राइट, इसमें। मगर हम कह रहे हैं कि अब हम लोग इन्यूमरेट के अंदर भी कोई इटरेबल लिख सकते हैं। अब इससे क्या होगा, इससे फ़ायदा क्या है, राइट, अभी समझ में आ जाएगा इसका फ़ायदा क्या है। तो अगर अब मैं इसको रन करूँगा तो अब इससे देखिए क्या होता है। मैंने जैसे ही इसको रन किया तो अब इसने क्या किया, हेलो के साथ एक तो पहली बात तो फॉर लूप ने हेलो पे इटरेट किया, जिसकी वजह से हमें H E double L O मिला, बट साथ ही साथ हमारे फॉर लूप ने हमें उस पर्टिकुलर एलिमेंट का इंडेक्स भी दिया। Now this is this is the most interesting thing, क्योंकि अभी तक हम लोगों ने इस तरह की चीज़ नहीं देखी थी। अभी हम लोगों ने देखा था कि भाई किस तरह से इटरेट किया जाता है, किस तरह से रेंज के थ्रू हम लोग मतलब एलिमेंट्स को प्रिंट करते हैं, मगर कभी भी हम लोगों ने उसके जो इंडेक्स वैल्यू थी उसको कभी प्रिंट नहीं किया था। और इसके इन्यूमरेट के थ्रू हम लोग क्या कर सकते हैं, उस पर्टिकुलर इंडेक्स वैल्यू को एज अ फॉर्म ऑफ, अभी तो ये देखिएगा एक टपल की तरह ही है, तो as a form of tuple print कर पा रहे हैं। बट अगर हमें लेट से इंडेक्स वैल्यू अलग से चाहिए तब क्या करेंगे, तब उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, सिंपली सिंपली यहाँ पे हम लोग लिख देंगे इंडेक्स कॉमा। अब क्या करेगा ये, अब बेसिकली हमें जो ये इन्यूमरेट है ना, इसमें इंडेक्स वैल्यू देगा और इसमें आइटम दे देगा। अभी समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे इंडेक्स को पहले हमें प्रिंट भी कराना होगा और मैंने किया कॉमा। अब देखिए क्या होता है, मैंने किया run and here it is, तो zero H L one E two L three L four zero. तो मतलब कि इसने हमें इंडेक्स वैल्यू भी बता दी कि हमारे ये जो स्ट्रिंग आपने की है यहाँ पे, जो आप जिस पे इन्यूमरेट कर रहे हो स्ट्रिंग को। अच्छा ये चीज़ मैं बता दूँ, यहाँ पे कोई ना कोई इटरेबल ही रखना है, इटरेबल के सिवा और कुछ नहीं रखना है। तो इन्यूमरेट भी बेसिकली इटरेट करता है आपके इटरेबल्स पे, तो यहाँ पे इटरेबल ही आपको रखना है। तो अभी यहाँ पे हेलो हमारा इटरेबल था, तो इन्यूमरेट ने एच ई एल एल ओ दिया और साथ ही साथ हमें उसकी इंडेक्स वैल्यू भी प्रोवाइड कराई हमारे इस फॉर के लूप को। तो इसके थ्रू हम लोग इन्यूमरेट के थ्रू हम लोग ये सारी चीज़ें भी कर सकते हैं। साथ ही साथ लेट्स से अगर मैंने यहाँ पे कोई लिस्ट लिखी होती तब क्या होता, देखिए यहाँ पे लेट्स से मैं यहाँ पे लिस्ट लिखता हूँ टेन ट्वेंटी थर्टी। कभी कभी हम लोगों ने देखा अगर आप मतलब प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आपने पहले कभी पढ़ी है कोई और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, तो आपने देखा होगा कि हमें ज़रूरत पड़ती है इंडेक्स वैल्यू की, राइट। अब देखिए मुझे ये मैंने एक तरह से एक लिस्ट बना दी, अब मुझे इस लिस्ट की इंडेक्स वैल्यू चाहिए कि भाई ट्वेंटी कौन से इंडेक्स पे है, मुझे पता करना है। मैंने किया रन और here it is zero zero हमारे जीरो इंडेक्स पे टेन है, हमारे फर्स्ट इंडेक्स पे ट्वेंटी है और सेकंड इंडेक्स पे क्या है थर्टी है। तो ये यूज़ होता है हमारे इन्यूमरेट का।
तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि मैं डेली नए वीडियोस अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल पे रेगुलरली नए कोर्सेज भी अपलोड होते हैं। अभी तक मैंने कई सारे कोर्सेज पहले से अपलोड किए हुए हैं, आप उसको भी देख सकते हैं। और साथ ही साथ आप मुझसे बात भी कर सकते हैं, अगर आपको कोई डाउट है आप मुझे कमेंट कर सकते हैं यूट्यूब पे, साथ ही साथ आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं और मैं आपके मैसेज का रिप्लाई करने की पूरी कोशिश भी करता हूँ और करता भी हूँ। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। तब तक के लिए बाय बाय। तो आप सबके लिए एक होमवर्क होमवर्क ये है कि जैसे मैंने फॉर लूप के अंदर ब्रेक और कंटिन्यू का यूज़ किया है, आप भी वाइल लूप के अंदर उसको यूज़ करके देखिए और मुझे बताइए कि आप उस पर वर्क कर पाए कि नहीं। अगर आप वर्क नहीं कर पाए तो डेफिनेटली मैं उस पर एक वीडियो बना दूंगा। अगर आपने वर्क कर लिया है तब भी मुझे कमेंट करके बताइए कि आपने कर लिया है। तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं नए नए वीडियोस डेली अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल पर रोज़ आप नए नए कोर्सेज भी देखेंगे, मतलब रोज़ नहीं, मतलब रेगुलरली आप नए नए कोर्सेज भी देखेंगे। तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर आपके मन में कोई डाउट है तो आप मुझसे इंस्टाग्राम पे डायरेक्टली बात कर सकते हैं या फिर आप मुझे कमेंट भी कर सकते हैं यूट्यूब में। मैं हर जगह पे एक्टिव हूँ, यूट्यूब और इंस्टाग्राम पे आप मुझे कहीं पे भी बात कर सकते हैं, मुझसे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं।